आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, ऊर्जा उत्पादक पोषकों के नाम बताइए। तो आइए इसे उत्तर की सहायता से समझ लेते हैं। उत्तर देखिए, ऐसे पोषक तत्व, ऐसे पोषक तत्व जो ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, ऊर्जा उत्पन्न करते हैं या ऊर्जा का उत्पादन करते हैं, ऐसे पोषक तत्वों के नाम हैं कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट एवं एवं वसा, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा। तो देखिए अब हम इनके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। तो देखिए इनका कार्य क्या होता है, जैसे कि हमने जाना यह ऊर्जा प्रदायक होते हैं, यह क्या प्रदान करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। और कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं वह ऊर्जा के बहुत ही सस्ते स्रोत होते हैं। ऊर्जा के क्या होते हैं, बहुत ही सस्ते स्रोत होते हैं। इनसे आसानी से क्या हो जाती है, ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। और देखिए इनसे कितनी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है, तो एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से चार कैलोरी ऊर्जा मिलती है। कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है, चार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। और देखिए क्या होता है कि ग्लूकोज ऊर्जा का क्या होता है, मुख्य स्रोत होता है। ग्लूकोज ऊर्जा का क्या होता है, मुख्य स्रोत होता है। अतः सभी कार्बोहाइड्रेट को किसमें परिवर्तित कर दिया जाता है, ग्लूकोज में परिवर्तित कर, परिवर्तित कर इनकी ऊर्जा को क्या है, तात्कालिक कार्यों के लिए क्या कर लिया जाता है, उपयोग कर लिया जाता है। अब वसा के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए क्या होता है कि वसा से कितनी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। तो देखिए वसा के एक ग्राम से एक ग्राम वसा, एक ग्राम वसा से नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है। कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है, नौ कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। और देखिए वसा क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा से क्या है, तीव्र गति से ऊर्जा प्राप्त होती है। तीव्र गति से क्या प्राप्त होती है, ऊर्जा प्राप्त होती है। तो देखिए यह थे ऊर्जा उत्पादक पोषकों के नाम। तो हमारा प्रश्न यहीं समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको यह प्रश्न समझ आया हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।